आप देख रहे हैं द khabardar news. ये न्यूज चैनल नहीं, आपकी आवाज है। आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है, ना झुका सकता है। हम करते हैं सबको खबरदार।
क्या किसी योजना का पुनर्नामकरण करने से योजना सफल साबित हो जाएगी? आज चर्चा का विषय है मध्यान्ह भोजन योजना। उन्नीस सौ पंचानवे में प्रारंभ की गई इस योजना का उद्देश्य जमीनी स्तर पर प्रारंभिक स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से देश के भविष्य का निर्माण करने वाले छात्र छात्राओं को उचित पोषण आहार उपलब्ध कराना था। तमिलनाडु से प्रारंभ की गई इस योजना की प्रारंभिक सफलता को सराहते हुए माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने संपूर्ण देश के प्राइमरी स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से योजना लागू करने के उद्देश्य दिए। एक योजना की सफलता का आकलन पन्नों पर नहीं अपितु उसके क्रियान्वयन पर निर्भर करता है। वर्ष 2021 में मध्यान्ह भोजन योजना का पुनर्नामकरण कर इसे पीएम पोषण योजना कर दिया गया। साथ ही बजट 2024-25 में योजना क्रियान्वयन हेतु रुपये 650 करोड़ का सृजन किया गया। स्पष्ट है कि सरकारी स्कूलों में प्रायः तथाकथित पिछड़े वर्ग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के बच्चों का प्रतिशत ज्यादा रहता है। आंकड़े बताते हैं कि इन्हीं वर्ग के बच्चों को प्रारंभिक पोषण न मिल पाने के कारण न तो इन बौद्धिक विकास संभव हो पाता है और न ही शारीरिक। जमीनी स्तर पर योजना की स्थिति जानने पर पता चला कि सरकार की फ्लैगशिप योजनाओं में से एक करी जाने वाली पीएम पोषण योजना के तहत बजट का सृजन तो प्रतिवर्ष होता रहा, परंतु स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में तो कच्ची खाद्य सामग्री तक उपलब्ध नहीं है। छात्रों से बात करने पर ज्ञात हुआ कि भोजन की व्यवस्था या तो की ही नहीं जाती है और यदि की भी जाती है, हफ्ते में एक या दो बार तो दाल भी नसीब नहीं होती, मात्र चावल ही उपलब्ध होता है। जिस प्रकार किसी मशीन को कार्य करने हेतु कृत्रिम ऊर्जा की भी आवश्यकता होती है, उसी प्रकार मानव शरीर भी उचित पोषण प्राप्त करने पर ही अपना वास्तविक स्वरूप ग्रहण करता है। मध्यान्ह भोजन योजना का उद्देश्य न केवल पोषाहार प्रदान करना था, अपितु ये एक आकर्षण का केंद्र भी था जो कि बच्चों को स्कूल आने हेतु प्रेरित करता है। अतः योजना की ये सुसुप्ता अवस्था एक चक्रीय प्रभाव उत्पन्न करती है, जिसका परिणाम न केवल शारीरिक अपितु बौद्धिक क्षति भी है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।